हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को, welcome once again on DIVYADRISHTI CLASSES YouTube channel. दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है आपके लिए। ये सेशन रहेगा दोस्तों स्टेनोग्राफर जो भर्ती आई है उसमें इंग्लिश एक बहुत बड़ा पार्ट प्ले करता है। 75 क्वेश्चन आएंगे दोस्तों सेकंड पेपर में, 75 की हिंदी, 75 की इंग्लिश, और जनरली इस एग्जाम के लिए स्टेनोग्राफर के लिए इंग्लिश में बहुत अच्छा स्कोर होना बहुत जरूरी है। आज के इस सेशन में कंप्लीट स्ट्रेटजी हम प्लान करेंगे कि कैसे हमारे इंग्लिश में 75 में से 75 नंबर आए दोस्तों। यस दोस्तों, 75 में से 75 क्वेश्चन करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हम इसमें से करेंगे, ये डिस्कस करेंगे कि कैसे हम इस स्कोर तक पहुंचे या 75 में से 75 की तैयारी कैसे करें, क्योंकि दोस्तों किसी भी एग्जाम को, अ, पास करने के लिए हमें सबसे ज्यादा जरूरी चीज होती है कि उसकी प्लानिंग, उसकी स्ट्रेटजी बहुत अच्छे तरीके से हो। पढ़ाई शुरू करने से पहले हमको उसकी स्ट्रेटजी बहुत अच्छी बनानी पड़ेगी ताकि उसके अकॉर्डिंग हमारी पढ़ाई और हमारा एग्जाम क्रैक हो। तो पास्ट में भी हमारे ये अनुभव रहे हैं कि बहुत ही अच्छे परसेंटेज में सिलेक्शन हुआ है और इंग्लिश में स्टूडेंट्स के बहुत बढ़िया नंबर आए हैं, हाई कोर्ट एग्जाम या और भी जो सारे एग्जाम है उनके बारे में। तो दोस्तों उसी के अनुसार मैं आपको बताऊंगा कि कैसे स्टेनोग्राफर भर्ती में हमको इंग्लिश में ज्यादा से ज्यादा स्कोर, इंग्लिश में स्कोर करना होगा आसान। यस एब्सोल्युटली करेक्ट दोस्तों। ये जो भर्ती आई है दोस्तों स्टेनोग्राफर, पहले तो नॉन सीईटी भर्ती है। दूसरी बात, इसमें हमारे पास में एग्जाम में सब्जेक्ट्स वही सारे हैं, मैथ्स नहीं है इसमें, इसमें है जीके, साइंस और उसके अलावा हिंदी और इंग्लिश। तो इंग्लिश जो है 75 क्वेश्चन आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में सबसे पहले तो कि सिलेबस क्या है और उस सिलेबस को हमको किस तरीके से पढ़ना है, कैसे हमारे एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा नंबर हम प्राप्त कर पाए। इस सेशन के एंड में मैं आपको बताऊंगा स्टेनोग्राफर के लिए Special English का कोर्स लॉन्च हो चुका है आज से। तो आप अगर इस, अ, stenographer Exam के लिए Special English पढ़ना चाहते हैं केवल, तो वो कोर्स परचेज करके आप आराम से पढ़ सकते हैं। मैं उसकी सारी डिटेल इस सेशन में दूंगा। दोस्तों शुरू करते हैं सिलेबस से। तो दोस्तों सबसे पहले स्टेनोग्राफर का सिलेबस बताता हूं मैं इंग्लिश सब्जेक्ट का। इस सिलेबस को हमने 3-4 पार्ट में बांटा है। सबसे पहले grammar, vocab, comprehension, letter writing. देखो डिटेल में समझना बहुत जरूरी है। मुझे पता है पढ़ तो हम लेते हैं सिलेबस, सिलेबस पढ़ने में क्या है, डाउनलोड किया और आजकल गूगल पे सब मिल जाता है, लेकिन इसको थोड़ा समझना हमको डिटेल में पड़ेगा। देखो पहला topic tense and sequence of tense. देखो सीक्वेंस ऑफ टेंस कोई अलग बात नहीं है। सीक्वेंस ऑफ टेंस हम टेंस के ही एक पार्ट को कहते हैं जिसमें कंजंक्शन लगे हुए होते हैं, after, before, when, as soon as, while, until, unless, since. ये कंजंक्शन के साथ टेंस का क्या जोड़ा बनता है, आफ्टर के साथ कौन सा टेंस यूज होता है, उसके अलावा दूसरे सेंटेंस में क्या यूज होता है, और बाकी सारे कंजंक्शन से। तो ये जितने भी हैं इनको ही सीक्वेंस ऑफ टेंस की एक कहा जाता है। अलग टॉपिक नहीं है वो, ये टेंस ही टॉपिक है।
यहां से आपके एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न आएंगे दोस्तों, क्योंकि पिचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, हमको पता है इंग्लिश में पिचहत्तर क्वेश्चन आने हैं। टॉपिक हमारे सामने ज्यादा नहीं है, टॉपिक हमारे सामने बारह तेरह टॉपिक है, तो सभी टॉपिक से कम से कम सात आठ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यहां पे सात आठ क्वेश्चन है। दूसरी बात, टेंस का बहुत बड़ा योगदान पैसिव वॉइस में भी है, नरेशन में भी है। इसके अलावा एक और टॉपिक है ट्रांसलेशन, इसमें भी टेंस का बहुत बड़ा योगदान रहने वाला है। तो टेंस कहने को चाहे एक टॉपिक है, लेकिन बहुत बड़ा एरिया कवर करता है दोस्तों। सात आठ क्वेश्चन वॉइस के, सात आठ क्वेश्चन नरेशन के, सात आठ क्वेश्चन ट्रांसलेशन के, सात आठ क्वेश्चन टेंस के, करीब करीब मानो तो पच्चीस क्वेश्चन के पीछे जो बैक है वो टेंस टॉपिक का है। तो टेंस को थॉरोली पढ़ना होगा। थॉरोली पढ़ने का मतलब है टेंस ऐसा पढ़ो कि किसी भी एग्जाम में टेंस से संबंधित कोई एक क्वेश्चन गलत ना हो, इतने तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर है पैसिव वॉइस, एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव दोनों आप इसके बारे में जानते हो। फिर है नरेशन, डायरेक्ट इनडायरेक्ट जब हम, हम जिसको बोलते हैं, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी आपके एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आता है, बहुत सारी कंडीशन बनती है, इसमें प्रोनाउन कैसे चेंज होता है, मॉडल कैसे चेंज होता है। तो देखो मॉडल टॉपिक तो लिखा हुआ नहीं है, लेकिन मॉडल की कुछ बेसिक्स आपको जानने होंगे, क्योंकि नरेशन में भी मॉडल काम आएगा और दोस्तों ट्रांसलेशन में मॉडल बहुत काम आएगा। ध्यान रखना, मॉडल टॉपिक आपके सिलेबस में कहीं से कहीं तक मेंशन नहीं है, लेकिन आपके एग्जाम में पूछा जरूर जाएगा। किसमें? नरेशन में भी इसके योगदान होंगे और उसके अलावा ट्रांसलेशन में कम से कम दो से तीन क्वेश्चन मॉडल टॉपिक के बनेंगे। तो मॉडल टॉपिक की आउटर आपको उसका बेसिक समझना पड़ेगा, उसके यूजेस समझने पड़ेंगे। Can model कब कब यूज होता है, मे कब यूज होता है, माइट कब यूज होता है, इनको हिंदी में क्या बोलते हैं, इनके यूजेस क्या हैं, संभावना बताता है या क्षमता बताता है या क्या करता है, ये सारी बेसिक नॉलेज होना जरूरी है, अन्यथा आपके क्वेश्चन एग्जाम में गलत जरूर होंगे। इसलिए सिलेबस को ढंग से समझो। इसके बाद है प्रीपोजिशन। दोस्तों प्रीपोजिशन के भी बहुत अच्छे क्वेश्चन है, पांच छह क्वेश्चन एग्जाम में कम से कम देखने को मिलेंगे। प्रीपोजिशन जो टॉपिक है वो दो तरीके से पढ़ा जाता है, मैं बता रहा हूं। एक तो बेसिक कि भैया किसी वस्तु की प्राइस बताने के लिए कौन सा प्रीपोजिशन यूज होता है, क्वांटिटी बताने के लिए किसका यूज होता है, है ना, यातायात के माध्यम के लिए कौन सा प्रीपोजिशन यूज होता है, कमरे के अंदर बैठे हैं तो कौन सा प्रीपोजिशन है, छत के ऊपर बैठे हैं तो कौन सा प्रीपोजिशन है, है ना, चेयर में बैठे हैं तो कौन सा प्रीपोजिशन है, ये सारे बेसिक्स हैं। और दूसरा भैया इसमें बहुत बड़ा योगदान है fix preposition and phrasal verb. Fix preposition and phrasal verb. दोस्तों आप देखोगे सिलेबस में तो ये पाओगे कि फ्रेजल वर्ब आपके सिलेबस में कहीं नहीं लिखी हुई होती है, ना एलडीसी में फ्रेजल वर्ब का जिक्र है सिलेबस के अंदर, ना ही स्टेनोग्राफर में, लेकिन आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिक्स प्रीपोजिशन और फ्रेजल वर्ब दोनों प्रीपोजिशन के टॉपिक में पूछ सकते हैं। और फ्रेजल वर्ब तो सीधे सीधे पिछली बार एलडीसी में और स्टेनोग्राफर दोनों एग्जाम में फ्रेजल वर्ब आपसे ट्रांसलेशन टॉपिक में पूछ ली गई थी। ट्रांसलेशन जब कराएंगे ना हिंदी से इंग्लिश तो फ्रेजल वर्ब लिख के देंगे, गलत, आपको सही फ्रेजल वर्ब छांटनी होगी। तो फ्रेजल वर्ब टॉपिक भी मेंशन्ड नहीं है आपके सिलेबस में, but it is very important. अगर फ्रेजल वर्ब आपने याद नहीं करी ढंग से, कुछ जो है हमारी सौ सवा सौ फ्रेजल वर्ब के आसपास इंपॉर्टेंट हमको याद करनी है, अगर वो याद नहीं है पक्का दो से तीन क्वेश्चन यहां से गवा बैठोगे दोस्तों, गवा बैठोगे पक्का। अगला टॉपिक है आर्टिकल और डिटर्मिनर्स। आर्टिकल हम सब जानते हैं, तीन आर्टिकल है, ए, एन, दी, और डिटर्मिनर होते हैं बहुत सारे, many, much, several, various, certain, few, a few, the few, little, a little, है ना, ये सारे हमारे डिटर्मिनर्स हैं। डिटर्मिनर हमको बताता है कि इसके बाद में नाउन सिंगुलर होना चाहिए या प्लूरल होना चाहिए। जैसे मैनी के बाद प्लूरल नाउन है, मच के बाद अनकाउंटेबल नाउन है। यही सब हल्के टॉपिक हैं, बिल्कुल आसान टॉपिक है दोनों। यहाँ पूरे पूरे नंबर आते हैं, कोई सोचने की जरूरत नहीं है। सभी स्टूडेंट्स के ये दोनों टॉपिक पूरे पूरे सही होते हैं। स्कोरिंग है पूरा सब्जेक्ट। पिचहत्तर में से पिचहत्तर कैसे आएंगे और क्यों हमारे पिचहत्तर में से पिचहत्तर नहीं आ सकते, क्योंकि हम सिलेबस की बारीकी को नहीं समझे। डिटेल में समझो जो भी मैं चीजें बता रहा हूं। इसके बाद ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन हमारे हिंदी में भी आएंगे और इंग्लिश में भी आएंगे, हिंदी टू इंग्लिश भी आएंगे, इंग्लिश टू हिंदी भी आएंगे। तो एग्जाम में कम से कम पंद्रह क्वेश्चन, सात आठ क्वेश्चन इंग्लिश सब्जेक्ट में, सात आठ क्वेश्चन हिंदी सब्जेक्ट में आएंगे। और दोस्तों ट्रांसलेशन के लिए कौन-कौन से टॉपिक आने चाहिए, सबसे पहले तो टेंस का ज्ञान होना चाहिए आपको। उसके अलावा फ्रेजल वर्ब का बहुत बड़ा योगदान रहेगा, फ्रेजल वर्ब्स आपको याद होनी चाहिए। ये मैं पढ़ाऊंगा क्लास में, तो इसी फ्रेजल वर्ब से आपका काम हो जाएगा। तीसरे नंबर पे मॉडल्स के यूज आपको आने चाहिए। किसके यूज आने चाहिए? मॉडल्स के यूज आपके आने ही चाहिए। May, might, can, could, shall, should, will, would, ये जितने भी मॉडल्स हैं इनके क्या यूज हैं। अगर ये तीनों चीजें आती है तो ही पूरे क्वेश्चन सही होंगे, नहीं तो गलत हो जाएंगे, है ना भैया। कैन की जगह मैं लिख देंगे, मे की जगह कैन लिख देंगे। हिंदी दोनों की सकता है, सकना ऐसी होती है, इसलिए इनके यूजेस समझना बहुत जरूरी है। ये दोनों टॉपिक सिलेबस में नहीं है, लेकिन क्यों इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बता दिया। वोकेबलरी, आपके एग्जाम में वोकेबलरी बहुत ही कम है, क्योंकि आप देखते हैं कि आम एग्जाम में हमारे पास वन वर्ड्स भी होते हैं, कंफ्यूजेबल वर्ड्स भी होते हैं, ईडियम फ्रेजेस भी होते हैं, लेकिन आपके stenographer Exam में केवल तीन टॉपिक हैं, एंटोनिम्स यानी कि विलोम शब्द, अपोजिट वर्ड, सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची शब्द, और glossary of official technical items with their Hindi meaning. ये सिनोनिम और एंटोनिम तो हमसे इंग्लिश टू इंग्लिश ही पूछते हैं। इंग्लिश वर्ड होगा उसका एंटोनिम भी इंग्लिश में ही बताना होगा, सिनोनिम्स में भी एंटोन जो अपना वर्ड है वो भी इंग्लिश में और उसका सिनोनिम भी इंग्लिश में। लेकिन ये जो है तीसरे नंबर पे ऑफिशियल टेक्निकल आइटम्स, इसमें हमको इंग्लिश वर्ड दिया होगा और उसकी हिंदी हमको बतानी पड़ेगी। जैसे वर्ड हमारे पास है एफिडेविट, इसकी हिंदी शब्द, इसके लिए हिंदी शब्द क्या होता है? शपथ पत्र। तो हमको यहां पर हिंदी मीनिंग इसका बताना होगा। तो ये तीन टॉपिक है मात्र, और ये बहुत ही जो ऑफिशियल टेक्निकल आइटम्स हैं ये बहुत ज्यादा नहीं है संख्या में, तीन सौ साढ़े तीन सौ वर्ड्स हैं, उनको याद करो काम हो जाएगा। एंटोनियम सिनोनियम के कोई सरपेर नहीं होता है दोस्तों, कहीं से भी पूछ सकते हैं, बहुत ज्यादा वर्ड्स याद करने पड़ेंगे जब हमारे ये सही होंगे। इसका भी उपाय मैं बता रहा हूं कैसे याद करना है हमको और कैसे, कैसे हम सेलेक्टेड स्टडी करें ताकि हमारी हमारा जो सिलेक्शन हो जाए, कम शब्दों में ही हमारा पूरा काम हो जाए। तो एंटोनिम, सिनोनिम्स और glossary of official technical items with their Hindi meaning, ये तीन टॉपिक हमारे वोकैब के हैं। बहुत ही छोटा सा सिलेबस है, बहुत ही छोटा सा, ठीक है। अगला जो है हमारा comprehension of given passage, passage होगा और पैसेज के आंसर्स हमको करने पड़ेंगे, इसकी भी प्रैक्टिस हम लोग करेंगे। ये वैसे हम बचपन से करते हैं, स्कूल टाइम में भी करते हैं। अगला जो है वो है letter writing, demi official, official circulars and notices and tenders. ये हमारे एक टॉपिक है जिसमें हमको ये बताना होता है, जैसे लेटर राइटिंग में कि लेटर में डेट कहाँ लिखते हैं, साइन कहाँ करते हैं, सब्जेक्ट कहाँ लिखते हैं, या सब्सक्रिप्शन को कैसे लिखते हैं, डेट को सही तरीके से लिखने का क्या तरीका होता है। ये हमारा जो टॉपिक है वो डिपेंड करता है इस पर। बहुत ही छोटा सा तीन घंटे का टॉपिक है, तीन घंटे में हम जो क्लास में पढ़ेंगे सिर्फ उसी में से सारे क्वेश्चन आएंगे। बहुत संख्या में ज्यादा होंगे, छह से लेकर दस प्रश्न इसके पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में स्टेनोग्राफर में। इसके लिए हमको केवल थ्री आवर्स की स्टडी करनी है और केवल क्लास में जो पढ़ा हुआ है उसको पढ़ने से हमारे सारे प्रश्न सही होंगे, एक भी क्लास के बाहर नहीं होगा। तो ये छोटा सा हमारा सिलेबस है स्टेनोग्राफर का। इस सिलेबस को ध्यान से देखो, इसके दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो मैंने बताए। क्या? सबसे पहले तो दोस्तों पहला पॉइंट है प्रीपोजिशन टॉपिक में आपको बेसिक के अलावा दो और टॉपिक याद करने पड़ेंगे, फिक्स प्रीपोजिशन और फ्रेजल वर्ब। ये भी हम आपको क्लास में याद कराएंगे, क्लास में हम इसकी पूरी कंप्लीट रिकॉर्डेड क्लासेस होगी, इसके बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा, जो हम पढ़ेंगे उसी में से क्वेश्चन आएगा। लेकिन ध्यान रखो फ्रेजल वर्ब सिलेबस में मेंशन्ड नहीं है, लेकिन इसके क्वेश्चन पक्का होंगे तीन से चार। कहां कहां? एक तो यहां होगा प्रीपोजिशन टॉपिक में और एक होगा ट्रांसलेशन वाले टॉपिक में फ्रेजल वर्ब। तो फ्रेजल वर्ब आपको जो सिलेबस दिया है उसके अलावा एक टॉपिक फ्रेजल वर्ब आपको याद करना है। दूसरा टॉपिक है दोस्तों मॉडल्स। मॉडल्स आपको सिलेबस में नहीं दिया है, लेकिन मॉडल पक्का काम आएगा ट्रांसलेशन में। दो से तीन क्वेश्चन इसके ऊपर डिपेंड होंगे हिंदी और इंग्लिश में, इसलिए मॉडल टॉपिक को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। एक बात ये हो गई हमारी जरूरी, ठीक है। तो सिलेबस के अलावा दो तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट कौन कौन से बताए? फिक्स प्रीपोजिशन, फ्रेजल वर्ब और मॉडल्स, ये तीन टॉपिक पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है ना। उसके अलावा ये सारे शब्द हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि ये एलडीसी में क्या अलग है। एक हमारा एग्जाम एलडीसी भी आ रहा है, एलडीसी के सिलेबस में इंग्लिश में और स्टेनो के सिलेबस इंग्लिश में क्या अंतर है। देखो सीधी सी बात है, जितने भी टॉपिक हमने ये देखे ये सारे के सारे एलडीसी में हैं, लेकिन एलडीसी में तीन चार टॉपिक और है। वो कौन कौन से हैं भैया? सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ये टॉपिक आपके स्टेनो एग्जाम में नहीं है, हालांकि ये इंपॉर्टेंट है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बिना आप डिटर्मिनर का क्वेश्चन गलत कर बैठोगे, ठीक है। हाँ, मैं इधर लिख देता हूं, स्टेनो में आपको एक और टॉपिक पढ़ना है ग्रामर में, और वो टॉपिक है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। ये टॉपिक कहां कहां काम आएगा? देखो डिटर्मिनर में पक्का काम आएगा, हंड्रेड परसेंट डिटर्मिनर में एक क्वेश्चन ऐसा होगा जो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी आपको इसमें पढ़ाया जाएगा, क्योंकि सिलेबस में नहीं दिया है, लेकिन दोस्तों हर एक सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब एग्रीमेंट लगता है, इसलिए ये पढ़ना बहुत जरूरी है। ये टॉपिक बहुत जरूरी है। ये ट्रांसलेशन में भी काम आ सकता है, टेंस में भी इसके ऑप्शंस हो सकते हैं, और डिटर्मिनर में तो पक्का ही है। तो सिलेबस के अलावा हमारे तीन टॉपिक और इंपॉर्टेंट हो गए, फ्रेजल वर्ब, मॉडल और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। ये स्टेनो का सिलेबस है। अब देखो एलडीसी में सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट साफ साफ लिखा हुआ है। इसके अलावा एक टॉपिक है डिग्री ऑफ एडजेक्टिव, एक टॉपिक है हमारा कंजंक्शन, ये कंजंक्शन भी स्टेनो में नहीं है लेकिन एलडीसी में है। इसके अलावा है suffix prefix, suffix and prefix. ये टॉपिक आपके वोकैब से है लेकिन आपके एग्जाम में स्टेनो में नहीं है, एलडीसी में। एक टॉपिक हो जाता है दोस्तों कंफ्यूजेबल वर्ड्स। कौन सा टॉपिक है? कंफ्यूजेबल वर्ड्स। ये भी नहीं दिया हुआ है स्टेनो एग्जाम में, लेकिन ये एलडीसी के सिलेबस में है। तो ये पांच टॉपिक हमारे पास में सीधे सीधे, और एक वन वर्ड वोकैब का एक और है वन वर्ड। ये छह टॉपिक एलडीसी में अलग हैं, और स्टेनो में जितने भी टॉपिक हैं, यानी कि ये सारे एंटोनिम, सिनोनिम, ग्लॉसरी, ट्रांसलेशन और हमारे ये ग्रामर में tense, voice narration, preposition, article, determiner, ये सभी स्टेनो में भी है और एलडीसी में भी है। लेकिन ये वाले जो हमने टॉपिक लिखे हैं ये स्टेनो में नहीं है, केवल एलडीसी में। इसका मतलब जिन स्टूडेंट्स के पास एलडीसी वाला कोर्स है उसका एलडीसी भी पूरा हो जाएगा और स्टेनो भी पूरा हो जाएगा। अगर आप दोनों एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो आपके लिए बेस्ट क्या है कि आप एलडीसी की तैयारी कर लो, सेम टू सेम वही सिलेबस स्टेनो में पूरा काम आ जाएगा। अगर आप सिर्फ स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं, आपको एलडीसी वाला कोर्स नहीं खरीदना है, तो आप स्टेनो वाला कोर्स परचेज करें। स्टेनो में आपके केवल स्टेनो के जो मैंने पीछे टॉपिक बताए वो होंगे, ये टॉपिक स्टेनो में नहीं होंगे। सीधी सी बात है। एलडीसी का हमारा कोर्स चल रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स उसको परचेज कर रहे हैं। अगर वो स्टूडेंट स्टेनो भी देते हैं तो वही वही कोर्स उनके काम आएगा, कुछ अलग नहीं है। लेकिन अगर आप सिर्फ स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस कोर्स को परचेज करिए। मैं बता रहा हूं इसके बारे में डिटेल, पर पहले मैंने आपको बताया कि स्टेनो का एक्चुअल में सिलेबस क्या है, जो दिया हुआ है, जो दिख रहा है वो तो है ही, हिडन और कौन कौन से टॉपिक है, तीन, फ्रेजल वर्ब, मॉडल्स और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। दूसरे नंबर पे मैंने आपको बताया एलडीसी में क्या अलग है। अगली बात सुनो, पिचहत्तर में से पिचहत्तर आएंगे कैसे, ये इंपॉर्टेंट बात है। कई बार स्टूडेंट लिखते हैं सर आप तो अपने हिसाब से बता रहे हो, हमारे थोड़ी इतने आ जाएंगे। मैं बता रहा हूं कैसे आएंगे। नंबर वन, ग्रामर पूरी की पूरी जो आपने कोर्स खरीदा है पूरा का पूरा क्लास में से आएगा। हंड्रेड परसेंट ग्रामर के क्वेश्चन हमारी क्लास में से आएंगे। जो हमने पढ़ा है, जो हमारे कोर्स है वो पढ़ो, उसमें सौ प्रतिशत क्वेश्चन उसी में से आएंगे। प्रैक्टिस, दूसरी बात है प्रैक्टिस। दोस्तों प्रैक्टिस कैसे? मैं यूट्यूब पे शाम को साढ़े आठ बजे इंग्लिश की क्लास लेता हूं, उसमें आए और प्रैक्टिस करें। कोर्स में भी प्रैक्टिस हो जाएगी। इसके अलावा आप प्रैक्टिस सेशन जब लेंगे यूट्यूब पे तो आपको यूट्यूब पे सारा प्रैक्टिस सेशन में कंप्लीट मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगली बात आ जाती है वोकैब की। तो जो हमने कोर्स लॉन्च किया है उसमें आपको एंटोनियम सिनोनिम्स की सारी क्लासेस मिलेगी, एंटोनियम सिनोनिम्स की क्लासेस मिल जाएगी। इसके अलावा ग्लॉसरी जो है इनकी कंप्लीट शीट मिल जाएगी। दूसरी बात, वोकैब मैं यूट्यूब पे शाम को पढ़ा रहा हूं साढ़े आठ बजे दिव्य दृष्टि क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे रेगुलर क्लास हो रही है, आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। छह क्लास इसकी मैं ले चुका हूं ऑलरेडी एंटोनियम सिनोनिम्स की, और बहुत सारी क्लास लूंगा। इसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे पढ़ते हैं दोस्तों। क्या पढ़ते हैं? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के इर्द गिर्द जितने भी हमारे शब्द बन सकते हैं वो सारे उसके अंदर हम पढ़ते हैं। तो आप केवल क्लासेस देखो, जो हमने शीट दे रखी है सिर्फ वो शीट पढ़ो, सारे क्वेश्चन सही होंगे। पिचहत्तर में से पिचहत्तर जरूर आएंगे, लेकिन वोकैब में रिवीजन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। रिवीजन के लिए दोस्तों शाम को साढ़े आठ बजे यूट्यूब क्लास देख लिया करो, सारी वोकैब का काम हो जाएगा। कोर्स में क्या क्या मिलेगा? कोर्स लॉन्च हो रहा है दोस्तों आज से stenographer का, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड स्टेनोग्राफर 2024 रिकॉर्डेड बैच दोस्तों स्पेशल इंग्लिश का कंप्लीट मिल रहा है। और ये कोर्स आज से लॉन्च हो रहा है दोस्तों, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में आप इस कोर्स को ले सकते हैं। दोस्तों हमारी एलडीसी की फीस 499 है, क्योंकि एलडीसी का सिलेबस बड़ा है, उसमें और भी बहुत सारी शीट्स भी होती है, प्रैक्टिस शीट्स भी होती है, सब होती है। इसका कोर्स थोड़ा छोटा है, शीट्स भी कम है, इसलिए टू नाइन नाइन रुपीज में ये कोर्स है, मात्र दो सौ निन्यानवे में कंप्लीट इंग्लिश हो जाएगी। इस कोर्स में क्या है? ग्रामर कंप्लीट है, कंप्लीट सारे टॉपिक्स के ग्रामर है, एक ट्रांसलेशन का नहीं है, वो इस मंथ में इसमें ऐड हो जाएगा और ये कोर्स पूरा हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा ग्रामर का प्रत्येक टॉपिक इसके अंदर मौजूद है। फिर वोकैब, तो वोकैब के लिए शीट मौजूद है पूरी, एंटोनियम, सिनोनिम्स और ग्लॉसरी उसमें ऐड हो जाएगी, तो पूरी शीट है। शीट के बाहर से एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं देखने को मिलेगा, that I guarantee you. उसके अलावा वोकैब की क्लासेस इसमें और ऐड हो जाएगी, एंटोनियम और सिनोनिम्स और ग्लॉसरी ऑफ टेक्निकल आइटम्स, इसकी क्लासेस भी इसमें ऐड हो जाएगी। अंतिम बात, इसमें कॉम्प्रे अच्छा लेटर राइटिंग इसमें पूरा है, लेटर राइटिंग इसमें करा ही रखा है मैंने, ठीक है, क्वेश्चंस भी हैं। इसके अलावा पैसेज, पैसेज में इस इसमें आपको करवा दूंगा। तो आज तक इस स्टेनोग्राफर का जो बैच है उसमें कंप्लीट ग्रामर हो चुकी है, शीट सारी वोकैब की डल चुकी है, दो चार पांच क्लास इसमें और ऐड हो जाएगी ट्रांसलेशन की और वोकैब की। तो ये हमारा कोर्स होता है। इसके अलावा यूट्यूब पे शाम को साढ़े आठ बजे क्लास देखें दोस्तों, कंप्लीट आपका सिलेबस होगा, पिचहत्तर में से पिचहत्तर की तैयारी होगी। इसके अलावा इसमें आपको मिल रहे हैं कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स, जो स्टूडेंट क्लास में पढ़ते हैं उनके हैंड रिटन नोट्स जो है सुंदर राइटिंग में सारे टॉपिक्स के शानदार नोट्स इसमें अवेलेबल है, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट निकलवा सकते हो, आपको नए नोट्स बनाने की भी आवश्यकता नहीं है। पूरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे उसमें, उसके आप प्रिंट आउट निकाल के अपने यूज में ले सकते हैं। ग्रामर सारी हो चुकी है, आने वाले पांच से दस दिन में इसमें वोकैब और सारा सिस्टम क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों आज ही परचेज करें और उसके अलावा क्लासेस ध्यान से लें और यूट्यूब पे क्लास पढ़ें, आपका पिचहत्तर में से पिचहत्तर का टारगेट हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। तो यही इंफॉर्मेशन थी जो मुझे आपको देनी थी दोस्तों आज के सेशन में। तो आप इस सेशन को अगर आपको सब चीज समझ में आई हो तो आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ दोस्तों। और उसके अलावा स्टेनोग्राफर भर्ती के लिए शानदार पढ़ाई आज से ही तैयार शुरू करें अपना कोर्स परचेज करके। सिलेबस को जो मैंने बताया वैसे के वैसे ध्यान से करना, उसके बिना नंबर कटेंगे। अगर आपने सिलेबस को ध्यान से जैसा मैंने बताया उस तरीके से नहीं किया तो आपके पांच सात क्वेश्चन ऐसे ही फालतू में निकल जाएंगे। तीन जो टॉपिक इंपॉर्टेंट बताए वो भी देख लेना और स्टेनोग्राफर का कोर्स भी आप परचेज कर लेना, जिसमें आपको कंप्लीट ग्रामर अभी अवेलेबल है, हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल है, सारे प्रैक्टिस शीट्स अवेलेबल है। सभी टॉपिक के कम से कम दो सौ, ढाई सौ, दो सौ, ढाई सौ क्वेश्चन के प्रैक्टिस शीट विद आंसर की मौजूद है अभी उस सिलेबस में। तो आप सिलेबस उस अभी कोर्स में, तो अभी कोर्स परचेज करें और लाभ उठाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।